नमस्कार, मैं हूं जानिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। qatar की एक कोर्ट ने वहां रह रहे भारतीय नौसेना के आठ अधिकारियों को फांसी की सजा सुनाई है। बता दें, इन आठों पूर्व भारतीय नौसेना अधिकारियों पर qatar की जासूसी करने का इल्जाम है। भारतीयों पर इजराइल के लिए qatar के सबमरीन प्रोजेक्ट की गोपनीय जानकारी चुराने का आरोप लगा है, जिसके कारण पिछले साल आठों को कैद कर लिया गया था। इस मामले में भारत में काफी तनाव का माहौल छाया हुआ है। इस बीच भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर qatar में फांसी की सजा पाने वाले आठों भारतीयों के परिवार से मिले। जानकारी के अनुसार जयशंकर ने मुलाकात कर इस बात पर जोर दिया कि भारत सरकार मामले को पूर्ण महत्व दे रही है, साथ ही साथ इन सभी भारतीयों की सजा रोकने के लिए फुर्ती के साथ काम कर रही है। बता दें कि ये सभी अधिकारी अपनी रिटायरमेंट के बाद दोहा की एक कंपनी में काम करते थे, जिसके काम से वे qatar गए थे। भारत के विदेश मंत्रालय की ओर से गुरुवार को कहा गया कि qatar की अदालत के फैसले से वे चकित हैं। परिवार वालों और कानूनी टीम से संपर्क किया जा रहा है। सभी कानूनी विकल्पों का उपयोग किया जाएगा। भारत ने स्पष्ट किया है कि वह qatar की कैद में बंद भारतीयों को राजनयिक सलाह और सहायता देता रहेगा। ऐसी तमाम जानकारियों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।